नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। नई सरकार बन चुकी है और कैबिनेट की बैठक भी खत्म हो चुकी है। दरअसल सरकार बनते ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कैबिनेट की बैठक बुलाई थी, लेकिन ये समझ से परे है कि इस बैठक में कौन-कौन से लोग होंगे, इसलिए कि जदयू के लोग तो, भाजपा के लोग तो बाहर हैं और मंत्रालय में सिर्फ जदयू के लोग हैं। हो सकता है तेजस्वी यादव सिर्फ इस बैठक में मौजूद हो और राजद के कुछ कुछ एक नेता मौजूद हो, लेकिन नीतीश कुमार ने एक बार फिर से विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया है, जिसके अंदेशा Bihar में लगाई जा रही थी कि विजय सिन्हा को लेकर नीतीश बड़ा फैसला लेंगे। विजय सिन्हा के तर्क तेवर की वजह से नीतीश काफी परेशान है और नीतीश के परेशानी का सबब विजय कुमार सिन्हा लगातार बन रहे थे। सरकार बदल चुकी है, विजय कुमार सिन्हा के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा, इसीलिए यह सत्र बुलाया गया है। इस सत्र के बुलाए जाने के पीछे का और कोई कारण नहीं है। नीतीश कुमार बहुमत साबित करेंगे, सत्र में नए विधानसभा अध्यक्ष को बिठाएंगे। नीतीश को इस बात का भी डर होगा कि इसी बीच विजय कुमार सिन्हा कुछ खेला न कर दे, लेकिन कहीं ना कहीं अब नीतीश कुमार ने जब ये सत्र बुलाया है और 24 और 25 तारीख को विधानसभा का सत्र और परिषद का बुलाया गया है, तो Bihar में ये स्पष्ट हो जाएगा कि नई सरकार कैसे सुचारू रूप से चलाई जानी है। देखना यह होगा कि मानसून सत्र अभी खत्म ही हुआ है, अब शीतकालीन सत्र होने वाला था, लेकिन इसके बीच में ही एक बार फिर से सत्र बुलाया गया है। अमूमन ग्रीष्म, ग्रीष्मावकाश होने के बाद जो सत्र बुलाया जाता है, गर्मी का जो सत्र होता है, और उसके बाद एक बार फिर से बरसात में होता है मानसून सत्र, और फिर ठंड में। और साथ ही शुरुआत की बात करें तो जो बजट सत्र होता है वो काफी अहम होता है। तो नीतीश कुमार ने जो नए तरीके से सरकार बनाई है, नए सरकार की गठन की है, तो सत्र के बुलाए जाने के पीछे का कारण एकमात्र विजय कुमार सिन्हा बताए जा रहे हैं। और विजय कुमार सिन्हा को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर कि विजय कुमार सिन्हा अब हटाए जा सकते हैं, कभी भी उनके लिए लेटर जारी हो सकता है। हालांकि कुछ एक लेटर लगातार सोशल मीडिया पर वायरल भी हो रहे हैं। ऐसे में देखना यह होगा कि राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से या अन्य दल की तरफ से सरकार बनाने का जो दावा बार-बार किया जाता रहा है, तो क्या अब जो नीतीश कुमार की सरकार बनी है, Bihar के मुख्यमंत्री फिर से नीतीश कुमार बने हैं, तो अब एक बार फिर से विशेष सत्र के माध्यम से क्या संदेश देना चाहते हैं नीतीश कुमार। बहरहाल इस खबर में इतना ही, और भी अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।